नमस्कार, Motive for All में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे लूसेंट वस्तुनिष्ठ सामान्य ज्ञान, भारतीय इतिहास, पूर्व मध्यकाल 650 ईस्वी से लेकर के 1206 ईस्वी तक, उत्तर भारत या राजपूत काल सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें। पूर्व मध्यकाल 650 ईसा पूर्व से लेकर के 1206 ईस्वी तक, उत्तर भारत या राजपूत काल। पहला क्वेश्चन है, पूर्व मध्यकालीन भारतीय इतिहास में 750 ईस्वी से लेकर के बारह सौ बारह सौ ईस्वी तक का समय मुख्यतः माना जाता है। उत्तर भारत के संदर्भ में सही उत्तर होगा ऑप्शन बी यानी कि राजपूत काल। 712 ईस्वी में सिंध पर अरबों के आक्रमण के समय वहां का शासक कौन था? सही उत्तर होगा ऑप्शन बी यानी कि दाहिर। सर्वप्रथम भारत में जजिया कर लगाने का श्रेय सिंध के विजेता मोहम्मद बिन कासिम को दिया जाता है। उसने किस वर्ग को इस कर से पूर्णतः मुक्त रखा? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि ब्राह्मणों को। किस ग्रंथ के उल्लेख के आधार पर यह माना जाता है कि म्लेच्छों के अत्याचार से त्रस्त होकर महर्षि वशिष्ठ ने अत्याचारियों के विनाश हेतु आबू पर्वत पर एक यज्ञ किया एवं यज्ञ के अग्निकुंड से चार राजपूत कुलों परमार, चौलुक्य, सोलंकी, प्रतिहार एवं चौहान का जन्म हुआ? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि पृथ्वीराज रासो। दिल्ली का दिल्ली नगर की स्थापना किसने की? सही उत्तर होगा ऑप्शन बी यानी कि तोमरों ने। उस शासक का नाम क्या है जिसने विजय स्तंभ का निर्माण कराया था? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि राणा कुंभा ने विजय स्तंभ का निर्माण कराया था। निम्नलिखित में से भारत पर पहली बार आक्रमण करने वाला कौन था? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि अरब। पृथ्वीराज पृथ्वीराज रासो निम्नलिखित में किसने लिखा था? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि चंदबरदाई ने पृथ्वीराज रासो नामक लिखा था। पूर्व मध्यकालीन भारत के शासकों राजवंशों के साथ उनकी राजधानियों का मेल बिठाइए सूची वन और सूची दो के साथ। सही उत्तर होगा ऑप्शन होगा सी होगा यानी कि प्रतिहार या परिहार का होगा कन्नौज, चंदेल का होगा खजुराहो, परमार या पवार का होगा धार, चोलुक्य या सोलंकी का होगा अनिहलवारा।
ग्यारह सौ ईस्वी में निर्मित मंदिर जो भुवनेश्वर के अन्य मंदिरों पर प्रधानता रखता है कौन सा है? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि त्रिभुव त्रिभुवनेश्वर लिंगराज। दिलवारा मंदिर कहाँ पर स्थित है? सही उत्तर होगा ऑप्शन डी यानी कि आबू पर्वत पर। खजुराहो स्थित मंदिरों का निर्माण किसने किया था? सही उत्तर होगा ऑप्शन डी यानी कि चंदेल राजपूत ने खजुराहो स्थित मंदिरों का निर्माण किया था। विजय स्तंभ कहाँ स्थित है? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि चित्तौड़गढ़ में विजय स्तंभ स्थित है। लिंगराज मंदिर की नींव डाली थी। सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि ययाति केसरी ने। सोमनाथ के मंदिर पर 1025 ईस्वी में महमूद गजनवी के आक्रमण के समय गुजरात का शासक कौन था? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि भीमदेव प्रथम। हिंदू विधि पर एक पुस्तक मीता छारा किसने लिखी है? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि विज्ञानेश्वर ने मीता छारा नामक पुस्तक लिखी। ब्लैक पगोडा क्या है? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि ब्लैक पगोडा है कोणार्क में। सूची वन को सूची दो के साथ सम्मिलित कीजिए। सूची वन में है राजवंश, सूची दो में है राजधानी। सही उत्तर होगा ऑप्शन ए होगा यानी कि चौहान या चहमान का राजधानी है अजमेर, गढ़वाल या राठौर के कंबोज, गुहिलौत या सिसोदिया का होगा चित्तौड़, कलचुरी या हैहय के होगा त्रिपुरी। राजस्थान के इतिहास का प्रणेता किसे कहा जाता है? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि कर्नल टाड को। सूची वन को सूची दो के साथ सम्मिलित कीजिए। सूची वन में है राजवंश, सूची दो में है राजक्षेत्र। सही उत्तर होगा ऑप्शन ए होगा यानी कि चौहान के दिल्ली व अजमेर, प्रतिहार के कन्नौज, परमार के मालवा, चोलुक्य या सोलंकी का कठियावाड़। सम्मिलित कीजिए सूची वन में राजवंश और सूची दो में राजक्षेत्र। सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि चंदेल के जेजाकू मुक्ति एवं बुंदेलखंड, कलचुरी के चेदी, गढ़वाल या राठौर के कन्नौज, गुहिलौत के मेवाड़।
सुमिलित कीजिए। सूची वन में राजवंश और सूची दो में संस्थापक। सही उत्तर होगा ऑप्शन बी यानी कि चौहान के वासुदेव, परमार के सियकटू श्रीहर्ष, चोलुक्य या सोलंकी का मनुराज प्रथम, चंदेल का ननुक चंदेल। कौन सुमिलित नहीं है राजवंश और संस्थापक? चंदेल के ननुक चंदेल, कलचुरी के कोकल प्रथम, गढ़वाल के चंद्रदेव, राष्ट्रकूट के विजयालय। सही उत्तर होगा ऑप्शन डी यानी कि राष्ट्रकूट के विजयालय सम्मिलित नहीं है। हरिकेली नाटक का रचयिता है। सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि चौहान शासक विग्रहराज चतुर्थ विसलदेव। किस नाटक के कुछ अंश अढ़ाई दिन का झोपड़ा मस्जिद की दीवार दीवारों पर अंकित है? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि हरिकेली। रानी पद्मिनी का नाम अलाउद्दीन खिलजी के चित्तौड़ विजय से जोड़ा जाता है, उसके पति का नाम है। सही उत्तर होगा ऑप्शन डी यानी कि राणा रतन सिंह। विक्रमशिला शिक्षा केंद्र के संस्थापक का नाम है। सही उत्तर होगा ऑप्शन बी यानी कि धर्मपाल। निम्नलिखित में से किस मंदिर परिसर में एक भारी भरकम नंदी की मूर्ति है जिसे भारत की विशालतम नदी नंदी मूर्ति माना जाता है? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि कंदरिया महादेव मंदिर। निम्नलिखित में से किसे एक नए संवत चलाने का यश प्राप्त है? सही उत्तर होगा ऑप्शन डी यानी कि लक्ष्मण सेन। गीत गोविंद के रचनाकार जयदेव किसकी सभा को अलंकृत करते थे? सही उत्तर होगा ऑप्शन डी यानी कि लक्ष्मण सेन। किसने सोमपुर महाविहार का निर्माण कराया था? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि धर्मपाल ने सोमपुर महाविहार का निर्माण कराया था। भुवनेश्वर तथा पुरी के मंदिर किस शैली से निर्मित है? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि नागर। राजवंश जो कनौज पर आधिपत्य स्थापित करने में त्रिकोणीय संघर्ष में उलझे हुए थे वे थे, पहला है चोल, दूसरा है पाल, तीसरा है प्रतिहार, चौथा है राष्ट्रकूट। सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि पाल, प्रतिहार और राष्ट्रकूट। भारत में प्रथम आक्रमणकारी था। सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि मोहम्मद बिन कासिम।
जगन्नाथ मंदिर किस राज्य में स्थित है? सही उत्तर होगा ऑप्शन बी यानी कि उड़ीसा में जगन्नाथ मंदिर स्थित है। पुरी में स्थित कोणार्क कोणार्क के विशाल सूर्यदेव के मंदिर के निर्माता थे। सही उत्तर होगा ऑप्शन डी यानी कि चोडगंग। अजयपाल संस्थापक थे। सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि अजमेर के संस्थापक अजयपाल थे। निम्नलिखित में से कौन कविराज के नाम से विख्यात था? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि भोज परमार। भोज परमार द्वारा रचित पुस्तकें हैं। ए पहला है समरांगन सूत्रधार, दूसरा है सरस्वती कंठाभरण, तीसरा है योग सूत्रवृत्ति, चौथा है आयुर्वेद सर्वस्व। सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि समरांगन सूत्रधार, सरस्वती कंठाभरण, योग सूत्रवृत्ति, आयुर आयुर्वेद सर्वस्व। समरांगन सूत्रधार का विषय है। सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि स्थापत्य शास्त्र। उसकी मृत्यु से धारा नगरी विद्या और विद्वान तीनों ही निराश्रित हो गई। अधधारा निराधारा निरालंबा सरस्वती पंडिता खंडिता सर्वे भोजराजे दिवंगते, यह युक्ति किस शासक के संबंध में है? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि भोज परमार। किस शासक ने राजदरबार में जैन आचार्य हेमचंद्र को संरक्षण मिला? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी ए और बी दोनों, यानी कि जयसिंह, सिद्धराज और कुमारगुप्त के शासनकाल में जैन आचार्य हेमचंद्र को संरक्षण मिला। वह प्रथम भारतीय शासक कौन है जिससे तुर्क आक्रांता मुहम्मद गोरी का सामना हुआ और जिसने मुहम्मद गोरी को परास्त किया? सही उत्तर होगा ऑप्शन बी यानी कि भीम द्वितीय। किस शासक ने कालिंजर के अजय दुर्ग का निर्माण करवाया? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि धंगदेव। निम्नलिखित में वह कौन सा संवत है जो कलुवरियों द्वारा प्रयुक्त किए जाने के कारण कल कलचुरी संवत भी कहलाता है? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि त्रैकूटक संवत। किसके राजकाल में लक्ष्मीधर ने कल्प कल्प कल्पद्रुम या कृत्यकल्प तरु नामक विधि ग्रंथ की रचना की? सही उत्तर होगा ऑप्शन बी यानी कि गोविंद चंद्र। चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में किसके मध्य हुआ? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि जयचंद्र एवं मुहम्मद गोरी के मध्य।
नैषध चरित व खंडन खंड खाद के रचयिता श्रीहर्ष किस शासक के राजकवि थे? सही उत्तर होगा ऑप्शन डी यानी कि जयचंद्र। निम्नलिखित शहरों में से किसमें लिंगराज मंदिर अवस्थित है? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी भुवनेश्वर। सूची वन और सूची दो के साथ सम्मिलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चयन कीजिए। सही सूची वन में है ग्रंथकार, सूची दो में है ग्रंथ। सही उत्तर होगा ऑप्शन ए कल्हण के राजतरंगिणी, बिल्हण विक्रमांक देव चरित, जैनक के पृथ्वीराज विजय, सोमदेव के ललित विग्रह राज। किस पर स्वामित्व के लिए पाल प्रतिहार व राष्ट्रकूट के बीच त्रिपक्षीय संघर्ष हुआ? सही उत्तर होगा ऑप्शन बी यानी कि कन्नौज। त्रिपक्षीय संघर्ष की पहल किसने की? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि वत्सराज। त्रिपक्षीय संघर्ष का आरंभ किस सदी में हुआ? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए आठवीं सदी ईस्वी में। त्रिपक्षीय संघर्ष का आरंभ और अंत किस राजवंश ने किया? सही उत्तर होगा ऑप्शन बी यानी कि प्रतिहार राजवंश ने। त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लेकर उत्तर भारत की राजनीति में हस्तक्षेप करने वाली और दक्षिण से उत्तर पर आक्रमण करने वाली दक्षिण की प्रथम शक्ति थे। सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि राष्ट्रकूट। पाल वंश का संस्थापक कौन था? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि गोपाल। नेक्स्ट, पाल वंश की राजधानी थी। सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि मुद्दुगिरी या मुंगेर। राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक था। सही उत्तर होगा ऑप्शन ए दंती दुर्ग या दंतीवर्मन द्वितीय। राष्ट्रकूट वंश की राजधानी थी। सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि मालखंड या मानखेत। किस प्रतिहार शासक ने आदिर्वाह की उपाधि धारण की? तो सही उत्तर होगा इसका ऑप्शन सी यानी कि मिहिर भोज। किस विदेशी यात्री ने गुर्जर प्रतिहार वंश को अलगुजर एवं इस वंश के शासकों को बौरा कहकर पुकारा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी यानी कि अलमसूदी। ऑप्शन बी। कर्पूर मंजरी नाटक के रचयिता राजशेखर को किस प्रतिहार शासक ने संरक्षण दिया? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि महेंद्रपाल प्रथम।
प्रतिहार स्वयं को किसका वंशज मानते थे जो राम के प्रतिहार अर्थात द्वारपाल थे? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि लक्ष्मण। 750 ईस्वी में बंगाल के पाल वंश की स्थापना करने वाले गोपाल ऐसे शासक थे जिन्हें सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि सामंती सरदारों ने चुना। किस पाल शासक को गुजराती कवि सोडढल ने उत्तरापथ स्वाम, स्वामिन कहा? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि धर्मपाल। नौवीं सदी में भारत आए अरब यात्री सुले, सुलेमान ने किस साम्राज्य को रूहमा कहकर संबोधित किया? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि पाल। हिंदू विधि की एक प्रसिद्ध पुस्तक दैवाघ के रचयिता थे। सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि जीमूतवाहन। रामचरित की रचना किसने की? सही उत्तर होगा ऑप्शन डी यानी कि संध्याकर नंदी। पाल वंश के पतन के बाद बंगाल का राजनीतिक नेतृत्व प्रदान किया। सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि सेन वंश ने। सेन वंश का संस्थापक कौन था? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि सामंत सेन। किसने कुलीन प्रथा या कुलीन कुलीनतावाद का आरंभ किया? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि बल्लाल सेन ने। किसने स्मृति ग्रंथ दान सागर एवं ज्योतिष ग्रंथ अद्भुत सागर की रचना की? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि बल्लाल सेन। कश्मीर पर लगभग पचास वर्षों तक शासन करने वाली रानी दिददा का मूल रूप से किस वंश की राजकुमारी थी? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि लोहार वंश। कायस्थों का एक जाति के रूप में प्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि ओशनम स्मृति में। सूची वन में दी गई मंदिर निर्माण शैली की सूची दो में दी गई उसकी प्रसार क्षेत्र से सम्मिलित कीजिए। नागर शैली उत्तर भारत में हिमालय से विंध्य तक, वेसर शैली विंध्य से कृष्णा तक, द्रविड़ शैली कृष्णा के दक्षिण में कन्याकुमारी तक। सही उत्तर होगा ऑप्शन ए। हिंदुओं में यह दृढ़ विश्वास है कि अन्य कोई देश उनके देश जैसा श्रेष्ठ नहीं है, कोई राजा उसके राजा के समान नहीं है, उनके शास्त्रों के समान कोई शास्त्र नहीं है, यह युक्ति किसकी है? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए डी यानी कि अल्वेर्नी। सूची वन को सूची दो के साथ सम्मिलित कीजिए।
ए लिंगराज मंदिर भुवनेश्वर के केसरी नरेश, जगन्नाथ मंदिर पुरी अनंत वर्मा चोडगंग पूर्वी गंग नरेश, सूर्य मंदिर कोणार्क नरसिंहदेव पूर्वी गंग नरेश। गुर्जर प्रतिहार के उज्जैनी शाखा का संस्थापक कौन था? सही उत्तर होगा ऑप्शन बी यानी कि नागभट प्रथम। खजुराहो के मंदिरों का संबंध है। सही उत्तर होगा ऑप्शन डी यानी कि ए बी सी तीनों, यानी कि शैव संप्रदाय से, वैष्णव संप्रदाय से और जैन संप्रदाय से। जैन वास्तुकला का प्राचीनतम उदाहरण कहाँ मिलता है? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि दिलवाड़ा। ओदंतपुरी विश्वविद्यालय बिहार शरीफ नालंदा जिला का मुख्यालय बिहार का संस्थापक था। सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि गोपाल। मोढेरा का सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है? सही उत्तर होगा ऑप्शन बी यानी कि गुजरात। कलहनकृत राजतरंगिणी में कुल कितने तरंग है? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि आठ। सुमिलित कीजिए चतुर्भुज विष्णु मंदिर खजुराहो यशोवर्मा, कंदरिया महादेव मंदिर खजुराहो धंग, बिमल वसही मंदिर आबू दिलवाड़ा बिमल शाह वैश्य, लूनव सही या देवरानी जेठानी मंदिर तेजपाल व वस्तुपाल। सही उत्तर होगा ऑप्शन ए। सुमिलित कीजिए सूची वन और सूची दो। सही उत्तर होगा ऑप्शन बी यानी कि मच्छेंद्रनाथ का मंदिर अमरकंटक, चौसठ योगिनी का मंदिर भेड़ाघाट जबलपुर, सूर्य मंदिर मोढेरा, चौमुख मंदिर पालीताना।